Spider-Man into the Spiderverse जिसे अब तक की सबसे बेस्ट spiderman मूवी कहा जा रहा था, जो कि क्रिटिक्स के अकॉर्डिंग एक परफेक्ट मूवी थी, आज उसका सीक्वल रिलीज हो चुका है। Spider-Man across the Spiderverse वैसे ही एक टू पार्टर मूवी है जिसका अगला पार्ट नेक्स्ट ईयर रिलीज होगा, Spider-Man बियॉन्ड the Spiderverse. अब देखो Spider-Man Across the Spiderverse पहली बात तो कोविड की वजह से थोड़ी डिले हुई थी, उसके बाद sony वालों ने खुद ने भी थोड़ा डिले किया और हमें पांच साल बाद में ये सीक्वल देखने को मिल रहा है। और मैं कहूंगा कि ये जो वेट था ये वर्थ it था। जो चीजें हमने पहली मूवी में देखी थी, जो म्यूजिक था, जो स्टोरी थी, जो एनिमेशन था, उन सभी चीजों का इस मूवी में डबल या फिर ट्रिपल डोज है, वो भी परफेक्शन के साथ में। अब कहानी की बात करें तो मूवी वहीं से शुरू होती है जहां पर पिछला पार्ट खत्म हुआ था। इनटू the Spiderverse के एंड में सभी जो spiderman होते हैं वो मल्टीवर्स वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं, अपने अपने यूनिवर्स में चले जाते हैं हमेशा के लिए। लेकिन लास्ट में ग्वेन वापस आ जाती है, वो मल्टीवर्स में ट्रैवल कर रही होती है और वहीं से इस मूवी को कंटिन्यू किया गया है across the Spiderverse में कि आखिर कैसे ग्वेन मल्टीवर्स में ट्रैवल कर रही है और कैसे उसके इस नए एडवेंचर पर माइल्स मोरालेस शामिल हो जाता है और क्यों spiderman 2099 यानी कि मिगेल जो है वो इस मूवी का मेन विलन है। देखो मूवी देखने के बाद में मैं मूवी के ट्रेलर से और ज्यादा इंप्रेस हो चुका हूं, क्योंकि ट्रेलर देखने के बाद में ना हमें मूवी का प्लॉट पता ही नहीं चला था, क्योंकि जो कुछ भी हमने अंदाजा लगाया था वैसा मूवी में नहीं हुआ है। और ये बहुत ही कमाल की चीज है कि उन्होंने ट्रेलर इतना बड़ा बनाया था, उसमें काफी सारे सीन्स थे, फिर भी हम लोग प्लॉट नहीं पता कर पाए। <laughs> इसीलिए मैं आपको स्टोरी ज्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, वरना स्पॉइलर हो जाएगा। मूवी का जो एक्चुअल प्लॉट है वो ऑफकोर्स है तो माइल्स मोरालेस से रिलेटेड, लेकिन वो कनेक्ट होता है मल्टीवर्स के हर एक spiderman से। जितने भी spiderman हमने ट्रेलर में देखे हैं, जितने भी spiderman एग्जिस्ट करते हैं मल्टीवर्स में, वो सब के सब एक कॉमन चीज शेयर करते हैं, एक नहीं दो कॉमन चीज। और क्यों वो चीजें इस मूवी का मेन प्लॉट है ये आप लोग मूवी में देखना। अब इस मूवी की शुरुआत में ना माइल्स मोरालेस को अच्छे से सेटअप किया गया है एक ड्रामेटिक फ्यूचर दिखाने के लिए। माइल्स मोरालेस के साथ में इस मूवी में वही हो रहा है जो कि हर एक spiderman के साथ में होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, सही टाइम पर सही जगह पर नहीं पहुंचना, घर वालों के साथ में रिलेशनशिप खराब होना, ये सब कुछ होता है पहले हाफ में। और साथ ही में हमें ग्वेन की कहानी भी दिखाई जा रही है कि ग्वेन की बैक स्टोरी क्या थी, करंटली उसकी फैमिली में क्या चल रहा है और वो किस चीज से भाग रही है। तो ओवरऑल जो मूवी का फर्स्ट हाफ है वो क्रेजी तो नहीं है, लेकिन वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन है, ना सिर्फ इस पार्ट के लिए बल्कि अगले पार्ट के लिए भी, क्योंकि जो जो बातें हुई है कैरेक्टर्स के बीच में फर्स्ट हाफ में वो आगे चलकर बहुत ज्यादा मैटर करने वाली हैं। अब इसी से ना मेरे दिमाग में एक बात आई कि ये मूवी पेरेंट्स और किड्स दोनों के ही रिलेशनशिप को एक दूसरे के पर्सपेक्टिव से एक्सप्लोर करती है। हमें यह भी दिखाया जाता है कि कैसे माइल्स मोरालेस के पेरेंट्स जो है वो उसकी चिंता करते हैं, उसे डांटते हैं, और हमें यह भी दिखाया जाता है कि कैसे माइल्स मोरालेस को पता है कि उनका चिंता करना, उसे डांटना वैलिड है, लेकिन वो अपनी सुपर पावर्स में उलझा हुआ है, इसलिए उसके पास में कोई और चारा नहीं है। ये पर्सपेक्टिव मुझे बहुत ही अच्छा लगा, लेकिन अजीब तब लगता है जब माइल्स मोरालेस हर थोड़ी देर में ज्ञान भरी बातें करने लग जाता है, वही मेलो ड्रामा वाली। जैसे विन डीजल हर थोड़ी देर में फैमिली का ज्ञान नहीं देता, वैसे ही माइल्स मोरालेस देता है, लेकिन वो और भी डेप्थ में चला जाता है, जबकि माइल्स मोरालेस सिर्फ और सिर्फ पंद्रह साल का है और वो बहुत ही वियर्ड वे में इंटरेक्ट करता है कभी कभार, जिससे मैं बिल्कुल भी रिलेट नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। हम लोग पेरेंट्स से इस तरह से बात नहीं करते हैं। आज तक तुमने I love you बोला अपने पापा को? मैं सिगरेट मांग लूंगा, साथ में बैठकर पैग लगा लूंगा, लेकिन I love you बोलने की हिम्मत तो मुझ में नहीं है। और ना मुझसे ज्ञान पेला जाएगा कि पापा हम पास हों ये ज़रूरी नहीं, हम साथ हों ये ज़्यादा ज़रूरी है। <laughs> इतने में तो मेरे पापा मेरा झाड़ फूक करवाने ले जाएंगे। और कुछ इसी तरीके से ग्वेन भी माइल्स मोरालेस के पेरेंट्स से बात करती है, और ये जो पार्ट था ना, ये मुझे बिल्कुल भी रिलेटेबल नहीं लगा। I know कि फॉरेन में ऐसा होता होगा यार, उन्होंने बेल्टें तो कभी खाई नहीं, तो ऐसी चूतिया बातें तो करेंगे ही वो। खैर, मूवी में सबसे ज़्यादा जो चीज़ ध्यान खींचती है वो है माइल्स की मम्मी। मैं, अ, मेरे ख्याल से, अ, वो है मूवी का एनिमेशन। ऐसा लगता है कि एक एक फ्रेम में एक एक दिन की मेहनत लगी है, क्योंकि हर एक साउंड इफेक्ट के लिए, हर एक इमोशन के लिए, हर एक डायलॉग के लिए, हर एक छोटे से छोटे एक्शन के लिए ना मूवी में एनिमेशन दिया गया है। आ, आप समझने की कोशिश करो कैसे आपको एक बहुत ही इमर्सिव एक्सपीरियंस दिया गया है, वो चीज़ें स्क्रीन पर दिखाकर जो आप एक्चुअली में सुन भी रहे हो और महसूस भी कर रहे हो, और साथ ही में वो लिखा हुआ भी आ रहा है और उसका एक एनिमेशन भी है। कहना पड़ेगा कि यहाँ पर sony बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट है और मेहनती भी है, और जब इतना अच्छा तुम लोग एनिमेशन बना ही रहे हो तो लाइव एक्शन बनाकर उसका कचरा क्यों करते हो यार। खैर, अभी तो मैंने मूवी सिर्फ और सिर्फ एक ही बार देखी, लेकिन I am damn sure आप लोग जितनी बार भी इस मूवी को देखोगे उतनी बार एक नई डिटेल निकल कर आएगी, आप एक नया ईस्टर एग तो ढूंढ ही लोगे। और ये चीज़ कितनी ज़्यादा सही है यार, और इसे ही तो सिनेमा कहते हैं कि आप हर बार जब मूवी देखोगे तब आप एक नई डिटेल या एक नया ईस्टर एग ढूंढ निकालोगे। और मतलब अगर ऐसा है तो कभी आप मूवी देखते वक्त बोर होगे ही नहीं किसी भी वॉच में। और sony ने ओरिजिनल मूवी में सौ डेढ़ सौ ईस्टर एग्स तो डाले थे, तो इसमें तो मेरे ख्याल से दो सौ तो होंगे ही होंगे। और खास करके वो इंडिया वाला सीक्वेंस जो था उसका पोस्टमार्टम करूंगा ना, बहुत सारी डिटेल्स निकल कर आएंगी। तो यार ये मूवी देखते वक्त ही दिख रहा होता है यार कि इन्होंने कितनी ज़्यादा मेहनत करी है, और यहीं पर इसके जो मेकर्स हैं वो सक्सेसफुल हो चुके हैं। मूवी का जो सेकंड हाफ है वो सच में बहुत ज़्यादा क्रेजी है, मतलब क्रेजी ही कर दिया उन्होंने ट्विस्ट को ऐड करके। जो एक्शन कोरियोग्राफी है वो तो कमाल की है, लेकिन ट्रेलर में जो समझ में नहीं आ रहा था ना कि सब लोग spiderman के पीछे क्यों पड़े हैं, यहाँ पर जो एक्सप्लेनेशन है और जो स्टेक्स है, जो ट्विस्ट है, वो बहुत ही कमाल के हैं। भाई ये डेफिनेटली बेस्ट spiderman मूवी है अलॉन्ग विद Spider-Man 2। तो अगर आपने ये मूवी अभी तक थिएटर में नहीं देखी है तो थिएटर में जाकर जरूर देखना। और अगर आप लोगों को बीजीएमआई पसंद है, आप बीजीएमआई खेलते हो, स्ट्रीम्स देखते हो, तो मेरा channel Vish's life subscribe कर लेना, जहां पर मैं रेगुलर रोज रात को आठ बजे बीजीएमआई स्ट्रीम करने वाला हूं। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। खैर आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर देना, और मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में।
You want. So tell me you got it right now. But you got it right now. Tell me and you got it right now. Now, now. How, how.